Hello everyone, welcome to my channel CAIIB WITH ASHOK. Friends, आज हम डिजिटल बैंकिंग के मॉड्यूल ए में चैप्टर नंबर टू का पार्ट सिक्स कर रहे हैं। तो ये फ्रेंड्स चैप्टर है कार्ड्स के बारे में और काफ़ी सारी बातें हम ऑलरेडी कार्ड्स के बारे में कर चुके हैं। और इस लेक्चर में देखने वाले हैं हम कि जो फोर पार्टी कार्ड स्कीम होती है, है ना, उसमें ट्रांजैक्शन कैसे अप्रूव होती है और कौन-कौन सी बैक एंड प्रोसेस होती हैं जो किसी भी कार्ड ट्रांजैक्शन के लिए ज़रूरी होती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करेंगे। तो ये है, अ, card payment transaction approval process for a typical four party network model. तो जब फोर पार्टी नेटवर्क मॉडल है तो, अ, नॉर्मली जो ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग होती है फ्रेंड्स वो इस तरीके से होती है। देखिए कुल मिला करके यहाँ नंबर ऑफ स्टेप्स दिए हुए हैं। पहला स्टेप है कस्टमर आया पॉस मशीन पर, उसने अपना मर्चेंट के पास गया और पॉस मशीन में कार्ड अपना इंसर्ट किया। दूसरा स्टेप है उस मर्चेंट से, अ, डेटा भेजा गया कहाँ पर, मर्चेंट एक्वायरर के पास में, यानी जिसने पॉस मशीन इंस्टॉल कर रखी है उसके पास डेटा भेजा गया उस बैंक के पास। फिर उस, अ, बैंक ने तीसरे नंबर पर डेटा भेजा कार्ड स्कीम के पास में। कार्ड स्कीम क्या होती है, मैं, मैंने आपको पहले ही बता रखा है। कार्ड स्कीम होती है जैसे वीज़ा, मास्टर कार्ड, रूपे वगैरह कार्ड स्कीम होती है। कार्ड स्कीम फिर क्या करेगी, इस डेटा को भेजती है इशूअर बैंक के पास। इशूअर बैंक कौन सा बैंक है, जिसने डेबिट कार्ड इशू किया हुआ है। अब ये इशूअर बैंक चेक करेगा कि खाते में पैसा है नहीं है, और ये भी चेक करेगा कि कहीं कार्ड खोया हुआ या ऐसा कुछ, अ, मतलब हॉट लिस्टेड वगैरह तो नहीं है कि कस्टमर ने बताया हो कि हमारा कार्ड खो गया फिर भी कोई यूज कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद अगर सब कुछ ठीक रहेगा तो उधर से एक जो है एक्नॉलेजमेंट नंबर आ जाएगी, पांचवा स्टेप हो जाएगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर किसके पास आती है, कार्ड स्कीम के पास। वो एक्नॉलेजमेंट नंबर एक्वायरर बैंक के पास भेज देता है कौन, कार्ड स्कीम। कार्ड स्कीम से फिर वो सातवें स्टेप पर जाता है किसके पास में, पॉस मशीन के पास में। और पॉस मशीन फिर जो है फाइनली कस्टमर का पेमेंट कर देती है और कस्टमर को एक स्लिप मिल जाती है और बदले में जो भी सामान वगैरह परचेज करना रहता है वो सामान उसको मिल जाता है। तो कुल मिलाकर के फ्रेंड्स ये आठ स्टेप हैं जिनके थ्रू जो है हमारी ट्रांजैक्शन होकर के गुजरती है four party four party network model में। हमने देखा था पिछले लेक्चर में कि दो तरीके के नेटवर्क मॉडल हैं हमारे पास में, तीन पार्टी और चार पार्टी। तीन पार्टी और चार पार्टी में क्या डिफरेंस था, अ, तीन पार्टी में जो चार पार्टी है इसमें जो है जो, अ, डेबिट कार्ड इशू करता था वो कोई बैंक वगैरह था, जबकि तीन पार्टी में जो डेबिट कार्ड इशू करने वाली एंटिटी है वो खुद जो है कार्ड स्कीम ही हो जाती है। Card scheme is equal to, uh, debit card issuer agency, है ना। बस इतना ही फ़र्क होता है तीन पार्टी और चार पार्टी में। काफ़ी डिटेल में लेक्चर है पिछला वाला अगर आपने देखा हो तो। ये हो गया फ्रेंड जो है ट्रांजैक्शन कैसे, अ, होती है, थोड़ा सा दिमाग में रख करके चलना होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि मतलब कैसे कैसे कहाँ पर हो रहा है क्या चीज़। आप, अ, पॉस मशीन पर जाएंगे अपना कार्ड इंसर्ट करेंगे, फिर उसके बाद में वो कार्ड अपना डेटा भेजेगा कहाँ, चूँकि पॉस मशीन किसने लगा रखी है, एक बैंक ने, मर्चेंट एक्वायरर बैंक ने लगा रखी है, तो डेटा मर्चेंट एक्वायरर के पास पहले जाएगा। फिर मर्चेंट एक्वायरर किससे कांटेक्ट करेगा, कार्ड स्कीम से कांटेक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि जो डेबिट कार्ड है वो किसी न किसी कंपनी का है, तो वो कार्ड स्कीम इन्वॉल्व होगी। फिर वो कार्ड स्कीम किससे कांटेक्ट करेगी, जिस पर्टिकुलर बैंक ने जो है डेबिट कार्ड इशू किया है। और फिर ये पूरा ए, ए, एक तरफ से आप चले गए, फिर इसी इसी क्रम में वापस लौटते हुए चले आना होता है, डेटा वहाँ से धीरे धीरे वापस आता रहता है, ठीक है। तो अब ये जो हमने फ्लो चार्ट या प्रोसेस चार्ट पढ़ा, इसी के बारे में स्टेप बाय स्टेप हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप देखिए, प्रोसेस फ्लो में सबसे पहला step, consumer select a card for payment. सबसे पहले वो कौन सा कार्ड सेलेक्ट करता है पेमेंट के लिए। फिर the card holder data is entered into merchants payment system which could be point of sale यानी पॉस मशीन या फिर ई कॉमर्स वेबसाइट। तो एक बार कार्ड होल्डर ने ये सेलेक्ट कर लिया कि कौन सा डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड यूज करना है, तो फिर कार्ड होल्डर का डेटा या तो पॉस मशीन पर यूज किया जाएगा या किसी ई कॉमर्स वेबसाइट पर उसका डेटा जो है इंटर किया जाता है। हम लोग इंटर करते हैं ना कि डेबिट कार्ड के सोलह डिजिट क्या हैं, सी बी बी नंबर क्या है और पिन वगैरह क्या है, ये सारा डेटा हम वहाँ पर फिल करते हैं। उसके बाद में this data will followed by PIN, है ना, यहाँ पर पर्सनल आइडेंटिफिकेशन हम पिन डालते हैं। उसके बाद में अगर पॉस मशीन है तो डेबिट कार्ड लगाया और पिन डाली, उसी से काम हो जाता है। अगर आप किसी ई कॉमर्स वेबसाइट अमेजन वगैरह पर या फ्लिपकार्ट वगैरह पर काम कर रहे हैं तो उस केस में एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन या, है ना, additional factor of authentication A F A use होता है, यानी ओ टी पी वगैरह, वन टाइम पासवर्ड वगैरह भी आपको आता है। जब आप किसी वेबसाइट पर काम करते हैं तो आपको ई कॉमर्स वेबसाइट पर अगर आप कोई ट्रांजेक्शन कर रहे होते हैं तो पिन तो डालनी ही पड़ती है अगर आपको ध्यान हो, साथ ही साथ में आपको ओ टी पी भी डालना पड़ता है। तो ये पहला स्टेप कंप्लीट हो जाता है फ्रेंड। अब एक बार आपने सारा डेटा वहाँ पर फिट कर दिया या पॉस मशीन में अपना कार्ड इंसर्ट करके पिन डाल दिया, तो card data is transmitted to an acquirer payment processor by POS back end or e commerce host. तो एक बार अगर आपने पूरा डेटा जो है कार्ड का डेटा मान लीजिए अमेजन वेबसाइट पर पूरा डाल दिया है, तो जो एक्वायरर बैंक है अमेजन वेबसाइट का, है ना, वो जो है जो ई ई कॉमर्स होस्ट है वो अपना सारा का सारा डेटा आपका ट्रांसफ़र करेगी जो एक्वायरर बैंक है उसके पास में। एक्वायरर बैंक कौन होता है, जिसने पॉस मशीन लगा रखी है या, या जो इस ई कॉमर्स वेबसाइट का जो होस्ट बैंक है, है ना, उसके पास सारा डेटा चला जाता है। और ई कॉमर्स ट्रांजेक्शन को होने के लिए एक अ गेटवे प्रोवाइडर, है ना, may provide a link from merchant website to acquirer. तो उस केस में अगर ई कॉमर्स ट्रांजेक्शन आप कर रहे हैं तो उस केस में मर्चेंट की वेबसाइट और एक्वायरर बैंक को मिलाने के लिए एक गेटवे की ज़रूरत पड़ती है। थोड़ा सा बस ध्यान रखिए। अगर पॉस मशीनें हैं तो गेटवे की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर जो है पॉस मशीन नहीं है, कोई ई कॉमर्स वेबसाइट है, तो उस केस में गेटवे की ज़रूरत होती है।
तीसरा स्टेप आता है friend, acquirer or processor sent the data to the card scheme. RuPay, Visa, Mastercard, American Express जो ये हमारे कार्ड स्कीम है उनको डेटा भेज देते हैं acquirer bank, which forward it to issuing bank. फिर वो क्या करेगा, इशूइंग बैंक या इशूइंग बैंक के प्रोसेसर को ये डेटा भेज देता है। तो देखिए कोई नई चीज़ मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, वही जो कुछ भी मैंने पहले बता रखा है। सबसे पहले कस्टमर ने डेबिट कार्ड सेलेक्ट किया, फिर उसने पॉस मशीन में अपना सारा डेटा इंसर्ट किया, अपना डेबिट कार्ड इंसर्ट किया या ई कॉमर्स ट्रांजेक्शन के लिए पूरा का पूरा डेटा इंसर्ट किया, और फिर उसने पिन वगैरह डाली, है ना, अगर ई कॉमर्स ट्रांजेक्शन है तो ओ टी पी वगैरह डाला। फिर वो जो डेटा बना उसको जो है मर्चेंट एक्वायरर को ट्रांसफ़र कर दिया गया। मर्चेंट एक्वायरर ने उठा करके वो डेटा कार्ड स्कीम को, रुपे मास्टर डेबिट का जो रुपे मास्टर और वीज़ा वगैरह उनको भेज दिया, और फिर उसने इश्यूअर बैंक को भेज दिया। देखिए ये इतनी बातें ही जो मैंने अभी आप तक बताई थी वही उतनी बातें यहाँ पर की जा रही हैं। तो ठीक है, तो ये हो गया। एक्वायरर बैंक ने क्या किया, कार्ड स्कीम को भेजा, कार्ड स्कीम ने किसको भेज दिया, उठा करके फॉरवर्ड कर दिया इशूइंग बैंक को। अब असली जिम्मेदारी इशूइंग बैंक की आती है कि वो सब कुछ वेरीफाई करे। The issuing bank or issuing bank processor verify करता है कि कार्ड is legitimate, जो कार्ड है वो लीगल है, लेजिटिमेट है, not reported lost or stolen, इसे जो है किसी ने खोया पाया नहीं रिपोर्ट किया है। कई बार ऐसा होता है कि कस्टमर का कार्ड खो जाता है, उसने उसे ब्लैकलिस्ट करवा रखा होता है कि कोई यूज ना कर पाए, तो उस केस में इस चीज़ को ये चेक करेगा। And that the account has appropriate amount of credit या fund available to pay for the transaction. और साथ साथ इशूअर बैंक जिसने डेबिट कार्ड इशू किया है वो ये इंश्योर करेगा, ये भी चेक करेगा कि उसके खाते में पैसा पर्याप्त है इस ट्रांजेक्शन को पास करने भर के लिए। ठीक है, तो ये ये चीज़ भी चेक करने की जिम्मेदारी इशूइंग बैंक की होती है। तो कार्ड खोया लेजिटिमेट है, इसे खोया स्टोलन या लॉस्ट नहीं रिपोर्ट किया गया है, ये चीज़ चेक करना, खाते में पर्याप्त बैलेंस है ताकि ये ट्रांजेक्शन हो जाए, ये सारी चीज़ें चेक करने की जिम्मेदारी इशूइंग बैंक की होती है। If so the issuer generate an authorization number and routes this number back to the card scheme. तो अगर मान लीजिए सब कुछ ठीक रहा, कार्ड जो है लेजिटिमेट था, इसे खोया पाया में नहीं बताया गया था कि जो है खो गया है मेरा कार्ड, ऐसा कुछ नहीं था, और साथ ही साथ में खाते में पर्याप्त बैलेंस था, पाँच हज़ार की ट्रांजेक्शन करना है, पचास हज़ार खाते में है, अगर ऐसा कुछ है कि खाते में पर्याप्त बैलेंस है कि ट्रांजेक्शन हो जाए, तो एक अथराइजेशन नंबर जनरेट करेगा कौन, इश्यूअर बैंक एक जो है अथराइजेशन नंबर जनरेट करेगा और उस नंबर को, अथराइजेशन नंबर को भेज देगा किसके पास में, किसके पास भेजेगा, कार्ड स्कीम के पास भेजेगा फ्रेंड्स। तो कार्ड स्कीम के पास भेजेगा। देखिए यहाँ पर अगर आप फिगर याद कीजिए, है ना, इसने चेक किया और देखा कि जो है कार्ड ठीक है, लेजिटिमेट है और खाते में पर्याप्त बैलेंस है, तो एक एक्नॉलेजमेंट जन, नंबर जनरेट की। तो एक्नॉलेजमेंट जनरेट, नंबर जनरेट करके वो किसको भेजेगा, उसके इमीडिएट बगल में कार्ड स्कीम है तो कार्ड स्कीम को ही भेजेगा, वो इसको नहीं भेज देगा। ठीक है, तो इसी क्रम में ही चलेंगे फ्रेंड्स, पहले इधर के क्रम में जाएंगे फिर इधर के क्रम में ही आएंगे। ठीक है, अब कार्ड स्कीम की जिम्मेदारी क्या होगी, उसके बगल में कौन है, ईश्वर है, है ना, उसको डेटा भेजने का।
नंबर भेज दिया कार्ड स्कीम को। विथ अब जब अथराइजेशन करता है इश्यूअर बैंक तो इशूइंग बैंक जो है एग्री करता है कि वो जो है कस्टमर ने जो कुछ भी परचेजिंग की है उसके बिहाफ पर पेमेंट करने के लिए राजी है। कहने मतलब एक बार किसी भी बैंक ने अथराइजेशन कर दिया कि हाँ ट्रांजेक्शन आप कर सकते हैं, तो इसका मतलब इशूइंग बैंक जिसने डेबिट कार्ड इशू किया था वो पूरी तरह से एग्री है कि हाँ कस्टमर जो भी परचेजिंग करेगा उसके बदले में हम फंड पे करेंगे। Okay, the card scheme forward the authorization code back to acquirer और प्रोसेसर। अब कार्ड स्कीम क्या करेगी, जो अथराइजेशन कोड आया हुआ है उसको एक्वायरर को भेज देगी। एक्वायरर क्या करेगा, एक्वायरर उठा करके इस अथराइजेशन कोड को मर्चेंट की वेबसाइट पर या पॉस मशीन को भेज देता है। ठीक है, पॉस मशीन या मर्चेंट वेबसाइट पर चला जाएगा। अब मर्चेंट के पास या पॉस मशीन तक फाइनली पहुंच गया तो ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गई। Merchant system conclude the sale with customer, है ना, कस्टमर के साथ में ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती है क्योंकि मर्चेंट के पॉस मशीन तक या ई कॉमर्स वेबसाइट तक रिस्पॉन्स आ चुका है, तो ऐसे में ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, सेल कंक्लूड हो जाती है, यानी सेल कंप्लीट हो जाती है। अब यहाँ दो तरीके से सेल कंक्लूड होती है, either way of charge slip generation, एक चार्ज स्लिप जनरेट होगी जिसके के, जिसमें कस्टमर को सिग्नेचर करने होते हैं। जिन केस में पिन नहीं यूज होती है वहाँ पर जो है कस्टमर को चार्ज स्लिप जो जनरेट होती है उस पर सिग्नेचर करना रहता है, और जहाँ पर पिन जनरेट हो जाती है, पिन यूज होती है, यानी पिन नंबर डाल करके हम अपनी ट्रांजैक्शन वेरीफाई करते हैं, वहाँ पर कार्ड होल्डर का सिग्नेचर ज़रूरी नहीं होता है। तो मैंने आपको बताया भी था कि जो है हमारे देश में आ, मतलब जो है आरबीआई ने गाइडलाइन जो दे रखी है उसके हिसाब से डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड प्लस पिन का ही कॉन्सेप्ट यूज होता है। डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड प्लस सिग्नेचर का कॉन्सेप्ट हमारे देश में यूज नहीं होता है, ये एज पर आरबीआई मैंडेट है। तो दूसरा वाला ही कॉन्सेप्ट यूज होगा, अगर पिन यूज हुई है तो वहाँ पर कार्ड होल्डर को सिग्नेचर करने की ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गए आ, मतलब जो हमारे फोर पार्टी नेटवर्क मॉडल में ट्रांजैक्शन कैसे अप्रूव होती हैं, क्या स्टेप्स होते हैं, उसके बारे में पूरा प्रोसेस फ्लो आपने देखा। सबसे पहले कस्टमर क्या करेगा, कौन सा कार्ड यूज करना है वो सेलेक्ट करेगा, उसके बाद में वो पॉस मशीन पर अपना कार्ड इंसर्ट करेगा या फिर जो है मर्चेंट की वेबसाइट पर अपना सारा का सारा डेटा ई कॉमर्स वेबसाइट पर इंटर कर देता है। उसको इंटर करते समय अगर आप पॉस मशीन यूज कर रहे हैं तो आप अपना पिन डालते हैं, जिसे पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर कहते हैं, ये फुल फॉर्म पूछा जाता है। पिन पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, ये इंटर करते हैं पॉस मशीन में। और अगर आप मान लीजिए ई कॉमर्स वेबसाइट पर हैं तो उस केस में आपको ओटीपी वगैरह भी आता है। ओटीपी का full form one time password होता है। ठीक है, तो आपको ओटीपी आ जाता है। एक बार आपने सारा डेटा इंटर कर दिया तो कार्ड का डेटा ट्रांसमिट कर दिया जाता है, भेज दिया जाता है एक्वायरर को, एक्वायरर या पेमेंट प्रोसेसर जिसे कहते हैं। पॉस अगर है तो पॉस के बैकएंड द्वारा, या ई कॉमर्स है तो ई कॉमर्स के होस्ट द्वारा जो है ये डेटा भेज दिया जाता है। किसको? एक्वायरर को भेज देता है। मर्चेंट एक्वायरर वो बैंक होता है जिसने पॉस मशीन लगा रखी है, या जो ई कॉमर्स होस्ट है, ई कॉमर्स वेबसाइट है, उसका जो बैंक होगा जिसने ई कॉमर्स वेबसाइट से खाता लिंक कर रखा है, उसके पास डेटा भेज दिया जाता है। अब ई कॉमर्स वेबसाइट में ट्रांजेक्शन होने के लिए एक गेटवे की भी ज़रूरत होती है। वो क्या करता है, मर्चेंट की वेबसाइट को एक्वायरर बैंक से लिंक करता है, ठीक है। उसके बाद में आगे बढ़े हम, फिर एक्वायरर के बाद डेटा जब आ गया तो वो एक्वायरर क्या करेगा, कुछ अपने पास करता नहीं है, सिर्फ उसको कार्ड स्कीम के पास डेटा भेज देता है। कार्ड स्कीम कौन सी, RuPay, Visa, Mastercard, American Express, ये सब कार्ड स्कीम है, इनके पास डेटा भेज देगा। अब कार्ड स्कीम भी यहाँ पर कुछ नहीं करेगा, सिर्फ इसको फॉरवर्ड करता है इशूइंग बैंक के पास। इशूइंग बैंक कौन सा बैंक है, जिसने डेबिट कार्ड इशू किया है। अब असली जिम्मेदारी इशूइंग बैंक के ही ऊपर होती है, आप ये ध्यान दें अगर इस पूरी प्रोसेस में, तो बाकी सब केवल फॉरवर्ड करने का काम करें, सिर्फ इशूइंग बैंक है जिसको कुछ जिम्मेदारियाँ निभानी होती हैं। वो जिम्मेदारी ये निभानी होती है कि देखना कि कार्ड जो है उसका लेजिटिमेट है, इसको खोया नहीं, मतलब जो है लास्ट स्टोलन नहीं जो है इसको रिपोर्ट किया गया है, और साथ ही साथ में अकाउंट में पर्याप्त फंड अवेलेबल हैं, क्रेडिट अवेलेबल हैं, ताकि ये ट्रांजैक्शन हो सके। क्रेडिट कार्ड में क्रेडिट देखना होता है और डेबिट कार्ड के केस में फंड्स अवेलेबल हैं, ये चीज़ चेक करनी होती है, ठीक है। If so, अगर ऐसा है तो एक अथराइजेशन नंबर जनरेट करेगा कौन, इश्यूअर बैंक ही एक अथराइजेशन नंबर जनरेट करेगा और इसको जो है कार्ड स्कीम को वापस भेज देगा। कार्ड स्कीम ने इसको फॉरवर्ड किया था तो कार्ड स्कीम को वापस भेज देगा अथराइजेशन नंबर। अब कार्ड स्कीम क्या करेगा, उसको उठा करके जो है आगे मर्चेंट एक्वायरर बैंक के पास भेज देगा। अगर एक बार आ, कोई बैंक अथराइजेशन करता है तो उसकी ये जिम्मेदारी होती है कि वो कस्टमर के बिहाफ पर पे करने के लिए तैयार है, ठीक है, यानी जिम्मेदारी अब उस इश्यूअर बैंक की हो जाती है। कार्ड स्कीम क्या करेगा, इस अथराइजेशन कोड को उठा करके एक्वायरर बैंक को भेज देता है। एक्वायरर बैंक ये डेटा उठा करके अथराइजेशन कोड को मर्चेंट की वेबसाइट है तो उस पर भेज देगा, या पॉस मशीन लगी हुई तो उस पर भेज देता है। और एक बार यहाँ तक अथराइजेशन कोड पहुँच गया तो जो हमारी पेमेंट है वो हो जाती है। तो मर्चेंट सिस्टम जो है सेल को कंक्लूड कर लेता है। अब इसमें चार स्लिप जनरेट होती है जिस पर कस्टमर को सिग्नेचर करने पड़ सकते हैं। सिग्नेचर उस केस में करने होते हैं जहाँ पर पिन नहीं यूज होती है, क्योंकि हमारे देश में पिन यूज होती है ट्रांजेक्शन करने के लिए, तो वहाँ पर कार्ड होल्डर के सिग्नेचर की ज़रूरत नहीं होती है फ्रेंड। तो ये ये हो गया पूरा जो है फ्रेंड जो है फोर पार्टी मॉडल में कैसे कैसे ट्रांजेक्शन होती है। बस केवल ये अगर आप ध्यान में रख करके पार्टीज़ को याद रख पाएँ अगर कि यहाँ पर कस्टमर है, फिर यहाँ पर मर्चेंट है जिसने पॉस मशीन जिसके जिसकी दुकान पे पॉस मशीन लगी है, फिर यहाँ मर्चेंट एक्वायरर है जिसने अपनी पॉस मशीन लगा रखी है, यहाँ पर कार्ड स्कीम है और यहाँ पर इश्यूअर बैंक है। बस अगर आप ये चार चीज़ें, एक दो तीन और ये चार चीज़ें अगर याद याद रख पाएँ तो बस ये डेटा इधर से इधर फ्लो होना है और फिर इधर से इधर फ्लो होना है। इनमें से ज़्यादातर लोग जो है केवल डेटा आगे फॉरवर्ड ही करते हैं, जिम्मेदारी सिर्फ इसी एक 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 के ऊपर होती है जिसने डेबिट कार्ड इशू किया है, बाकी सब जो है एक दूसरे को फॉरवर्ड ही करते रहते हैं, बाकी कुछ ज़्यादा मेजर रोल प्ले नहीं करते हैं, ठीक है। तो चलिए ये हो गया फ्रेंड्स। अब अगला टॉपिक यहाँ पर उठाते हैं। तो डेबिट कार्ड ट्रांजेक्शन के लिए या क्रेडिट कार्ड ट्रांजेक्शन के लिए जो बैक एंड ऑपरेशंस होती हैं उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है फ्रेंड। तो बैक एंड ऑपरेशंस में देखिए जैसे सभी चीज़ों के लिए बैक एंड ऑपरेशन के लिए लेट डाउन गाइडलाइंस होनी चाहिए, वैसे ही card based digital banking requires laid down back end operation for transaction processing. तो ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग कैसे होगी, सब तीन स्टेप्स कौन कौन से हैं। पहले ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग होगी, फिर उसके बाद में क्लियरिंग होगी, फिर सेटलमेंट होगा, और कौन सा स्टेप कौन क्या करेगा, उन सब के लिए प्री डिफाइंड गाइडलाइंस होती हैं। तो इसी के बारे में हम क्लियरिंग एंड सेटलमेंट में देखेंगे। पहला स्टेप है फ्रेंड ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग। सबसे पहला स्टेप क्या है, transaction processing. Transaction processing involves online technology based switching, that is data exchange outward and back. तो ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग के लिए ज़रूरी क्या होता है इनके हिसाब से, एक ऑनलाइन टेक्नोलॉजी अवेलेबल होनी चाहिए जिसे स्विचिंग कहते हैं ना। स्विचिंग यानी ऑनलाइन टेक्नोलॉजी बेस्ड एक स्विचिंग होती है, यानी स्विच करना, डेटा को इधर उधर भेजना, डाटा एक्सचेंज करना। स्विच करना मतलब ए से बी के पास भेजना, बी से ए के पास भेजना, ये स्विचिंग हो जाती है। तो डेटा एक्सचेंज होता है आउटवर्ड एंड बैक। जैसे अभी हमने ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग पूरा देखा ही है पिछले स्टेप में, अगेन फिर से उसी चीज़ को ये फिर से रिपीट करेंगे कि when a card is swiped at merchant outlet on POS machine on authorization it sends data to the merchant acquiring bank host, है ना। अभी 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 हमने ये चीज़ देखी थी कि जब भी आप कार्ड इंसर्ट करते हैं और अगर सब कुछ ठीक रहता है तो डेटा आपका मर्चेंट एक्वायरिंग को भेज दिया जाता है, ये ऑथेंटिकेट करता है और पेमेंट इन्फॉर्मेशन को किसको भेज देगा, एक्वायरिंग बैंक भेजता है कार्ड स्कीम को, कार्ड वैलिडेशन के लिए। और यहाँ पर चेक होता है कि कोई रिस्ट्रिक्शन तो नहीं लगी है, कि इशू नहीं हुआ है कार्ड, ये अभी तक चुराया हुआ है, हॉट लिस्टेड है, और फंड की अवेलेबिलिटी है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर चेक कर ली जाती हैं। फिर card scheme routes the payment information to the card issuing bank for verification, ठीक है। अब कार्ड स्कीम क्या करेगी, डेटा भेजेगी किसके, कार्ड इशूइंग के पास में, सारा वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। वही पूरा पूरा स्टेप सारे फ्रेंड्स वही के वही हैं। Once the issuing bank verify the availability of funds in account, कि फंड अवेलेबल हैं। Again for its hot listing, hot listing भी चेक करता है। हॉट लिस्टिंग वो कहते हैं फ्रेंड जब आपका डेबिट कार्ड आपसे खो जाता है किसी कस्टमर का, किसी कस्टमर का डेबिट कार्ड खो गया, उसने उसको ब्लैक लिस्ट करवा दिया है, तो उसे ही हॉट लिस्टिंग कहते हैं। मतलब आपका डेबिट कार्ड फर्दर यूज ना हो पाए, आपका क्रेडिट कार्ड फर्दर यूज ना हो पाए, उसके लिए जब आप ब्लॉक करवाते हैं बैंक से तो उसे ही हॉट लिस्टिंग कहा जाता है। It sends a verification code, authorization code to card scheme, है ना। Then card scheme routes the verification to merchant acquiring bank and which in turn notifies the merchant that sale to the card holder has been approved. मतलब पूरा वही uh, मतलब ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग में हमने कुछ नया नहीं सीखना है। जो अभी पिछले uh, अभी मतलब पिछला जो टॉपिक था वो ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग के आठ स्टेप जो भी थे उन्हीं के बारे में ही था। सेम वही चीज़ ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग में हम दोबारा यहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग में क्या इन्वॉल्व रहता है, एक ऑनलाइन टेक्नोलॉजी बेस्ड स्विचिंग होनी चाहिए जिसमें डाटा एक्सचेंज होता है, आउटवर्ड बाहर और वापस आता है, बैक आता है। जब कार्ड मर्चेंट जो है आउटलेट पर पॉस मशीन में स्विच किया जाता है, स्वाइप किया जाता है, तो एक अथराइजेशन की जाती है उसकी, और ये डेटा मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक को भेज देता है।
जो कि ऑथेंटिकेश कर ऑथेंटिकेशन करता है और पेमेंट इन्फॉर्मेशन को कार्ड स्कीम को भेज देता है। कार्ड स्कीम वैलिडेट करती है कि कोई रिस्ट्रिक्शन तो नहीं लगी हुई है कि ये कार्ड इशू नहीं हुआ है, चुराया हुआ है, हॉट लिस्टेड है, और लिमिट अवेलेबिलिटी चेक करने का काम। यहाँ पर लिमिट अवेलेबिलिटी मर्चेंट ये कार्ड स्कीम नहीं करती है, बल्कि इश्यूअर बैंक करता है, ठीक है। ये इन्होंने गलत लिखा हुआ है। From there card scheme route करता है पेमेंट इन्फॉर्मेशन को कार्ड इशूइंग बैंक को वेरिफिकेशन के लिए। कार्ड इशूइंग के पास जाएगा, कार्ड इशूइंग बैंक इंश्योर करेगा कि जो है फंड अवेलेबल है या नहीं है, और हॉट लिस्टिंग के लिए भी चेक कर लेता है ये। और अगर सब कुछ जो है ठीक रहता है तो वेरिफिकेशन के बाद में एक ऑथराइजेशन कोड कार्ड स्कीम को वापस भेज दिया जाता है। कार्ड स्कीम ये डेटा जो है उठा करके मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक को भेजती है, जो कि नोटिफाई कर देता है किसको, मर्चेंट को, कि हाँ भाई जो है कार्ड होल्डर की सेल हो गई है, अप्रूव कर दी गई है। तो बस ये हो जाता है ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग यहाँ पर कंप्लीट। अब दूसरा स्टेप्स इन्वॉल्व होता है जो है बैक एंड में, ये बैंक बैक एंड ऑपरेशन है, फ्रंट एंड ऑपरेशन नहीं है, बैक एंड ऑपरेशन है। दूसरा स्टेप है क्लियरिंग। तो clearing is second step after transaction authorization during switching. Switching के दौरान क्लियरिंग जो होता है फ्रेंड्स वो दूसरा स्टेप होता है। तो clearing is second step after transaction authorization during switching. Normally at the end of each working day a merchant sends all card based transaction data to acquiring bank, ठीक है। तो जो स्विचिंग का काम होता है उसमें ट्रांजैक्शन ऑथराइजेशन के बाद में जो सेकंड स्टेप होता है वो फ्रेंड्स क्या होता है, क्लियरिंग होता है। नॉर्मली हर वर्किंग डे के आखिरी में, मतलब जैसे सोमवार है तो सोमवार के एंड में रात आठ बजे नौ बजे जब भी मर्चेंट क्या करता है, all card based transaction data भेज देता है किसको, एक्वायरिंग बैंक को। एक्वायरिंग बैंक कौन सा बैंक होता है, जिसने पॉस मशीन लगा रखी होती है। In common practice this is known as batch closure at POS terminal. तो इस प्रोसेस को बैच क्लोजर के नाम से जानते हैं। किस प्रोसेस को, जब सारा का सारा card based transaction data acquiring bank को भेज दिया जाता है तो उसे ही फ्रेंड्स हम बैच क्लोजर कहते हैं। एक बार बैच क्लोजर हो गया, merchant acquiring bank sends all such merchant transaction to card scheme for clearing. तो मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक क्या करेगा, सारा का सारा जो ट्रांजेक्शन आई हुई है उसको card scheme, RuPay, Mastercard, debit, Visa, इन सबको जो भी कार्ड स्कीम का है उनके पास में ये सारी ट्रांजेक्शन भेज दी जाती हैं। किसके द्वारा, मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक के द्वारा। Clearing process involves checking and validation of all transaction submitted by all merchant acquiring bank associated with the card scheme. तो अब कार्ड स्कीम के साथ जितने भी जो है मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक एसोसिएटेड होते हैं वो सभी के सभी अपनी ट्रांजेक्शन्स को कार्ड स्कीम को भेजते हैं, है ना, जिसमें चेकिंग और वैलिडेशन भी किया जाता है कार्ड स्कीम के द्वारा। मतलब कहने का ये मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक से, मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक जितने भी हैं वो किसी न किसी कार्ड स्कीम से अटैच्ड हैं। और मान लीजिए वीज़ा है तो वीज़ा कार्ड स्कीम के पास में सभी के सभी जितने भी मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक हैं वो अपनी सारी के सारी ट्रांजेक्शन चेकिंग और वैलिडेशन के लिए भेज देते हैं। It also involve reconciliation of fund between issuing bank and acquiring bank after applicability of necessary interchange fees currency conversion अगर जो है if card has been use in currency other than home currency. तो इसमें रिकन्सिलेशन भी होता है फंड्स का, किसके बीच में, इशूइंग बैंक जिसने कार्ड इशू किया है, एक्वायरिंग बैंक जिसने पॉस मशीन लगा रखी है, मतलब किसको कितना मिलना है ये चीज़ डिसाइड की जाती है। और साथ ही साथ जब उसको जिसका पैसा जिसको मिलना होता है फंड, उसमें इंटरचेंज फीस वगैरह जो कुछ भी लगनी होती है, करेंसी कन्वर्जन फीस वगैरह जो लगनी होती है, उसको डिडक्ट करके फिर दूसरे को पैसा दे दिया जाता है। तो ये इतनी चीज़ें होती हैं जो है क्लियरिंग में। तो क्लियरिंग पहली बात ये कि ये सेकंड स्टेप है जो है हमारे डेबिट कार्ड ट्रांजैक्शन के सेटलमेंट होने में, ठीक है। क्लियरिंग सेकंड स्टेप है। हर वर्किंग डे के अंत में मर्चेंट क्या करते हैं, सभी जितनी भी कार्ड बेस्ड ट्रांजैक्शन होती है, क्योंकि कैश ट्रांजैक्शन नहीं भेजेगा, कैश वाली ट्रांजैक्शन तो मर्चेंट को मिल चुकी होती है, तो जो कितनी भी कार्ड वाली ट्रांजैक्शन होती हैं उसका डेटा एक्वायरिंग बैंक को भेज देता है कौन, मर्चेंट। फिर एक्वायरिंग, इसे बैच क्लोजर कहते हैं पॉस टर्मिनल पर, मतलब जब मतलब एंड ऑफ द डे अगर जो है सारा का सारा कार्ड बेस्ड ट्रांजैक्शन भेजा जाता है तो उसे बैच क्लोजर कहा जाता है, ठीक है। किसको भेजता है मर्चेंट, ये एक्वायरिंग बैंक को भेजेगा। एक्वायरिंग बैंक क्या करेगा, मर्चेंट जो है एक्वायरिंग बैंक क्या करता है, मर्चेंट एक्वायरिंग बैंक सारा का सारा डेटा उठा करके कार्ड स्कीम को भेज देता है कि आप इसको सेटल कीजिए, देखिए और चेक करिए, ठीक है। तो क्लियरिंग प्रोसेस में क्या इन्वॉल्व होता है, checking and validation of all transaction submitted by all member acquiring bank associated with card scheme. तो कार्ड स्कीम से एसोसिएटेड जितने भी मेंबर हैं, एक्वायरिंग बैंक हैं, है ना, उन सभी की ट्रांजैक्शन को चेकिंग और वैलिडेशन किया जाता है कार्ड स्कीम के द्वारा। इसमें क्लियरिंग में ही फंड्स का रिकन्सिलेशन भी किया जाता है। इशूइंग बैंक और जो है एक्वायरिंग बैंक को किसको कितना पैसा मिलना है, कौन किसको कितना पैसा देगा, ये भी डिसाइड किया जाता है। लेकिन जब ये किया जाता है तो उस समय जो भी इंटरचेंज फीस वगैरह या करेंसी कन्वर्जन फीस वगैरह है वो डिडक्ट कर ली जाती है। फिर आता है फ्रेंड्स आपका सबसे लास्ट स्टेप आता है settlement. Settlement is the final step of back end operation of card transaction life cycle. तो कार्ड ट्रांजैक्शन की जो लाइफ साइकिल होती है उसमें सबसे लास्ट स्टेप होता है फ्रेंड्स जो है आपका settlement. Card scheme arrive at settlement normally at the end of the day or latest by T plus one basis depending upon regulatory settlement rule. तो जो कार्ड स्कीम होती है मास्टर कार्ड, वीज़ा, रूपे, ये क्या करती है, सेटलमेंट कर देती है एंड ऑफ द डे, उसी दिन ही करने की कोशिश करेगी या ज़्यादा से ज़्यादा T plus one, T plus one basis पर करती है। ये डिपेंड करता है कि मतलब आरबीआई वगैरह ने या जिस बैंक का, जिस देश का सेंट्रल बैंक जैसा रेगुलेटरी गाइडलाइन लेकर के आता है। Card scheme calculate the net settlement amount to be debited or credited in the settlement account of the acquirer and issuer of the card transaction. तो कार्ड स्कीम की ज़िम्मेदारी होती है कि वो ये चेक करे कि कुल नेट सेटलमेंट कितने पैसे का होना है, कितना पैसा डेबिट होना है, कितना पैसा क्रेडिट होना है सेटलमेंट अकाउंट में किसके, एक्वायरर के, और कितना पैसा डेबिट या क्रेडिट होना है सेटलमेंट अकाउंट में किसके, इश्यूअर के, ठीक है। तो इश्यूअर के खाते में कितना पैसा जाना है, एक्वायरर के खाते में कितना पैसा जाना है, नेट कितना डेबिट होगा, नेट कितना क्रेडिट होगा, ये सारे कैलकुलेशन कार्ड स्कीम करती है। To facilitate exchange of fund, exchange on fund, the card scheme normally designate a third party settlement bank where all card scheme member bank maintain account. तो यहाँ पर अभी हमने देखा ना कि मतलब जो कार्ड स्कीम होती है वो क्या करती है, ये चेक करती है कि सेटलमेंट अकाउंट में कितना पैसा हमें डेबिट या क्रेडिट करना है एक्वायरर के, या कितना डेबिट क्रेडिट करना है इश्यूअर के। तो ऐसे केस में क्या होता है फ्रेंड्स कि सेटलमेंट अकाउंट सभी आ, सभी जितने भी मर्चेंट एक्वायरर बैंक हैं, है ना, थर्ड पार्टी सेटलमेंट बैंक, सभी जितने भी मेंबर बैंक हैं उनका एक सेटलमेंट अकाउंट होना चाहिए, तभी तो खाते में पैसा डेबिट या क्रेडिट होगा। और उसके लिए क्या करते हैं, एक third party settlement bank account होना चाहिए। मतलब हर बैंक का, जैसे मान लीजिए हमारे देश में रूपे है, रूपे कार्ड स्कीम जो है, इसने इसमें सेटलमेंट बैंक जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। तो सभी जितने भी मेंबर बैंक है रूपे कार्ड स्कीम के, उन सबको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में अपना एक सेटलमेंट अकाउंट खुलवाना पड़ेगा और उसी खाते को ही जो है ये जो रुपे कार्ड स्कीम है उसी सेटलमेंट अकाउंट को ही डेबिट या क्रेडिट करती है। तो वही बात यहाँ पर लिखी गई है कि third party settlement bank account होना चाहिए, जहाँ पर जि, जितने भी मेंबर हैं, कार्ड स्कीम मेंबर हैं, उनको यहाँ पर अकाउंट मेंटेन करना होता है और उसी अकाउंट को डेबिट या क्रेडिट किया जाता है। Here it must be pointed out, अब यहाँ पर चूँकि हमने अभी बात की ना कि टी प्लस वन बेसिस पर हम करते हैं, तो थोड़ा सा अगर आप यहाँ पर नोटिस करिएगा कि जब भी अगर आप कार्ड जो है यूज करते हैं अपना, जब भी आप अपना कार्ड यूज करते हैं तो ये क्या आपके खाते से पैसा लेट डिडक्ट होता है? तो जब भी कस्टमर अपना जो है, सॉरी, जब भी कस्टमर जो है कार्ड होल्डर अपना डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड यूज करता है तो तुरंत ही जो है उसके खाते से पैसा डिडक्ट हो जाता है, इंस्टेंटली डेबिट हो जाता है, यानी ट्रांजैक्शन जो है processing T plus zero basis पर होती है। Here it must be pointed out कि जब भी कार्ड होल्डर का अकाउंट जो होता है, है ना, bank account for debit card और card based virtual overdraft with issuer system for credit card. तो अगर आपका डेबिट कार्ड है तो आपका बैंक अकाउंट डेबिट हो जाता है, अगर आपका क्रेडिट कार्ड है तो आपका एक कार्ड बेस्ड जो है वर्चुअल ओवरड्राफ्ट अकाउंट बना होता है, वो डे, वो डेबिट हो जाता है, ठीक है। ये इंस्टेंटली डेबिट हो जाता है ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग के दौरान टी प्लस जीरो बेसिस पर, ठीक है। तो ये हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद में the corresponding debit in issuing banks settlement account, जो इश्यूअर इश्यूअर बैंक है, यानी कि जिसने डेबिट कार्ड इशू कर रखा है उसके जो सेटलमेंट अकाउंट है उसमें से डेबिट होता है और क्रेडिट होता है किसमें, एक्वायरिंग बैंक के सेटलमेंट अकाउंट में, get effective on T plus zero basis. तो वो भी काम जो है इश्यूअर बैंक का खाता डेबिट होगा तुरंत ही और जो है एक्वायरिंग बैंक का खाता क्रेडिट होगा, ये भी तुरंत ही इमीडिएटली इफेक्टेड हो जाता है टी प्लस जीरो बेसिस पर। द मर्चेंट्स अकाउंट, अब जो, जो दुकानदार है उसके खाते में पैसा थोड़ा लेट आता है। The merchants account with the acquiring bank get credited during the clearing, second step ये होता है हमारा on T plus one basis the next day, है ना, तो नेक्स्ट डे होता है। तो कहने मतलब ये हुआ कि कुल मिलाकर के तीन चीज़ें हो रही हैं। एक तो कस्टमर का जो अकाउंट है, जो कस्टमर का अकाउंट है तुरंत डेबिट हो गया। उसके बाद में इशूअर का जो अकाउंट है वो तुरंत डेबिट होता है। एक्वायरर का जो अकाउंट है, एक्वायरर बैंक का, वो तुरंत क्रेडिट होता है। लेकिन जो मर्चेंट होता है उसके खाते में पैसा टी प्लस वन बेसिस पर जाता है। बाकी ये सारे काम, कस्टमर का खाता डेबिट होना टी प्लस जीरो बेसिस पर होता है, इशूअर का खाता डेबिट होना टी प्लस जीरो बेसिस पर होता है, एक्वायरर का खाता क्रेडिट होना टी प्लस जीरो बेसिस पर होता है। बस केवल मर्चेंट के खाते में पैसा एक दिन डिले जाता है, टी प्लस वन बेसिस पर जाता है फ्रेंड। तो बस इतनी सी बातें थी यहाँ पर फ्रेंड जो है हमने समझ ली इसको। अब आई थिंक आपको क्लियर भी हो गया है। तो क्लियरिंग हो गया, उसके बाद सेटलमेंट में हमने देखा कि ये सेटलमेंट फाइनल स्टेप होता है। कार्ड स्कीम अराइव होती है सेटलमेंट पर normally end of the day, कोशिश इनकी रहती है कि एंड ऑफ द डे यानी टी प्लस जीरो बेसिस पर सेटलमेंट कर दिया जाए, नहीं तो टी प्लस वन बेसिस पर सेटलमेंट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में कार्ड स्कीम कैलकुलेट करती है कि नेट सेटलमेंट कितना होना है सेटलमेंट अकाउंट में एक्वायरर और इशूअर के, ये चीज़ कैलकुलेट करने का काम कार्ड स्कीम करती है। उसके बाद में फंड एक्सचेंज को जो है फैसिलिटेट करने के लिए एक third party settlement bank account खुलवाया जाता है, जिसमें जितने भी मेंबर बैंक होते हैं कार्ड स्कीम को अपना खाता खुलवाते हैं। जैसे रूपे जो कार्ड स्कीम है उसमें जो सेटलमेंट बैंक सेलेक्ट हुआ है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ध्यान रख करके चलिएगा फ्रेंड्स, ये चीज़ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रूपे कार्ड स्कीम में जो सेटलमेंट बैंक है वो कौन सा बैंक डेजिग्नेटेड है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। सभी मेंबर बैंक को जो रूपे कार्ड स्कीम के मेंबर बनेंगे उन सबको खाता खुलवाना होगा कहाँ पर, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में सेटलमेंट अकाउंट खुलवाना होता है। जब भी कस्टमर कोई ट्रांजैक्शन करता है तो उसका जो अकाउंट है वो तुरंत डेबिट कर लिया जाता है इंस्टेंटली, यानी टी प्लस जीरो पर डेबिट कर लिया जाता है। बैंक अकाउंट डेबिट होता है अगर डेबिट कार्ड है, और अगर क्रेडिट कार्ड बेस्ड ट्रांजैक्शन है तो एक जो कार्ड बेस्ड वर्चुअल ओवरड्राफ्ट दिया जाता है या जो लिमिट असाइन की जाती है वो लिमिट जो है डिडक्ट कर ली जाती है, एक तरीके से आप कह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो इशूइंग बैंक का अकाउंट है वो तुरंत डेबिट कर लिया जाता है, जो एक्वायरिंग बैंक का जो है सेटलमेंट अकाउंट है उसको तुरंत ही क्रेडिट कर दिया जाता है, और ये टी प्लस जीरो बेसिस पर होता है, ठीक है। सेटलमेंट अकाउंट से ही पैसा डेबिट होगा, सेटलमेंट अकाउंट में ही पैसा क्रेडिट होगा, बस इशूअर का डेबिट होता है और एक्वायरर का क्रेडिट होता है, क्योंकि डेबिट कार्ड इसी का है ना, इशूअर का, तो इसलिए इसका डेबिट होगा, और एक्वायरर ने पैसे दिए हैं, पे किए हैं, तो उसका क्रेडिट होता है। उसके बाद में जो मर्चेंट का अकाउंट है, जो दुकानदार है, उसके खाते में पैसा थोड़ा लेट पहुंचता है टी प्लस वन बेसिस पर, यानी अगले दिन पहुंचता है, ठीक है। तो ये बस फ्रेंड्स इसी के साथ में हमारा ये लेक्चर यहीं पर ख़त्म होता है। Thank you so much friends.